तो दोस्तों जो आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही छोटा टॉपिक है बट बहुत ही खास टॉपिक है। जो टॉपिक है वो है आज का weight loss versus fat loss. तो इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करने वाला हूँ। मेनली क्या डिफरेंस होता है, बहुत से लोगों को यही नहीं पता होता कि वेट लॉस करने में क्या नुकसान है और fat loss करने में क्या फ़ायदा है। तो बेसिक छोटी सी वीडियो रहने वाली है, तो चैनल पे होने तो कीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ में मिलेगा बेल आइकन उसे भी प्रेस कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं weight loss. Weight loss basically क्या होता है, जब भी आपके जो केजीज में वेट होता है बॉडी का वो कम होता है उसे वेट लॉस बोला जाता है। वो मैटर नहीं करता आपके बॉडी फैट से गया है, आपकी मसल से गया है या आपके वाटर से गया है, तो किसी भी चीज़ से जाए वो आपका वेट लॉस होगा। और वहीं बात की जाए fat loss की, fat loss का मतलब होता है आपका ओनली fat loss होना, उसमें आपकी मसल्स लॉस नहीं होगी, आपका वाटर लॉस नहीं होगा। और बहुत से लोग मुझसे बोलते हैं कि वेट लॉस तो मैंने भी किया है बट ऐसी मस्कुलरिटी मेरे में नहीं है, तो आपने क्या किया? तो मैं जस्ट उन्हें यही बताता हूँ कि वेट लॉस नहीं, मैंने fat loss किया है। मतलब कि मैंने अपने जस्ट फैट को कंसंट्रेट किया है रिड्यूस करने पे, और मैं अपनी मसल्स को बनाए रखता हूँ और साथ के साथ वाटर इनटेक भी मेरा हाई होता है। और वेट लॉस में जैसे मैंने बताया, जब आप वेट लॉस पे जाओगे तो ऑब्वियस सी बात है आपकी मसल्स भी लॉस होती है और आपका वाटर जो, बहुत से लोग क्या करते हैं पानी पीना कम कर देते हैं, साथ के साथ खाना भी छोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है आपकी ओवरऑल मसल्स भी लॉस होने लगती है, आपकी बॉडी का जो वाटर होता है वो भी कम हो जाता है और साथ के साथ फैट भी थोड़ा कम हो जाता है। बट उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि जब भी आप दोबारा से उस फूड को कंज्यूम करोगे आपका प्रॉपर वेट गेन होना स्टार्ट हो जाएगा। बट fat loss के केस में क्या होता है, आप प्रॉपर जो रूटीन है अपना चेंज कर देते हो, आप एक अपनी ऐसी डाइट बनाते हो उसमें आपको फैट वाली चीज़ें कट डाउन करनी होती है, आपको अपने हाई प्रोटीन पे रहना होता है और वाटर इनटेक भी हाई लेना होता है, कम से कम four to five litre per day आपको पीना होता है। तो यहाँ पे आपको श्योरिटी मिल जाएगी जो आपका वेट लॉस होगा वो आपकी मसल्स और वाटर से नहीं होगा, बिकॉज आप ले रहे हो अपना हाई प्रोटीन। हाई प्रोटीन से आपकी मसल्स बनी रहेगी और साथ के साथ अगर आप चार से पाँच लीटर पानी पर डे पीते हो तो आपकी वाटर बैलेंस भी बॉडी में बना रहेगा, तो आपका वेट लॉस होगा सिर्फ fat loss से और आपकी मस्कुलरिटी भी एक अच्छे लेवल पे आ जाएगी, जो सेम रूल मैं फॉलो करता हूँ अपने लिए। तो गाइस कभी भी वेट लॉस के पीछे मत भागिए, हमेशा fat loss के पीछे भागिए, क्योंकि अगर आप वेट लॉस से आपकी मसल्स डाउन होती है तो आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ भी कम हो जाएगी। तो कोई भी बंदा नहीं चाहेगा कि उसकी स्ट्रेंथ कम हो। और जब भी आप fat loss करते हो तो fat loss में जस्ट आपकी बॉडी का फैट जाता है और आपकी मसल्स बनी रहती है, तो आपकी स्ट्रेंथ भी बनी रहती है। और आपने देखा भी होगा ये डिफरेंसेस कि काफ़ी जो बल्कि लोग होते हैं और काफ़ी जो लीन जो लोग होते हैं, दोनों की स्ट्रेंथ कभी कभी सेम होती है। तो इससे पता चलता है फैट से आपको एनर्जी नहीं मिलती। तो आपको अपनी मसल्स बनाए रखनी है और fat loss जितना हो सके उतना कीजिए। और जब भी आप fat loss करोगे उतनी ही अच्छी आपकी बॉडी श्रेडेड, मतलब आप कटिंग जिसे बोलते हैं, वो आ जाती है। तो यही एक तरीका है आपकी अपनी बॉडी में कटिंग लाने का और मस्कुलर दिखने का। और गाइस लास्ट में मैं बता दूं, अगर आप fat loss करना चाहते हैं तो प्रोटीन की इंटेक हाई रखें। जितना आपका बॉडी वेट है उससे डबल इन ग्राम्स में आपको प्रोटीन लेना है। और वाटर और वाटर इंटेक भी at least four to five litres per day आपको लेना ही लेना है। गाइस क्यों बोला जाता है ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिया जाता है? जब भी आप fat loss के टाइम पे भी जाते हैं उस टाइम पे भी आपका water intake at least four to five litres per day होना चाहिए। उससे बेसिकली होता क्या है, जब भी आप पानी पीते हो, जितनी बार पानी पियोगे उतनी बार ही आपका मेटाबॉलिज्म एक्टिव हो जाता है और जितना वो एक्टिव रहेगा उतनी ही आपकी कैलोरीज बर्न होती है। और कैलोरीज बर्न होने का मतलब आपको पता ही है, फैट बर्न होना है। तो बेसिकली इसलिए हाई वाटर इंटेक बोला जाता है। और साथ के साथ हाई प्रोटीन डाइट भी इसलिए बोली जाती है, आप जितना हाई प्रोटीन डाइट लोगे सेम मेटाबॉलिज्म एक्टिव होगा और जो आपकी मसल्स की रिक्वायरमेंट है प्रोटीन की वो उन्हें मिलती रहेगी। और फैट आप कम से कम लोगे तो फैट ऑब्वियसली आपका डाउन होने लग जाएगा। तो ये होता है तरीका fat loss का। तो गाइस ये थी मेरी आज की एक छोटी सी वीडियो जिसमें आपका थोड़ा सा जो कन्फ्यूजन था weight loss versus fat loss का, आई होप क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो कीजिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो। Thank you.